शेहर में पहली ओल इंडिया होमियोपेथी रिसर्च परिशत का आयोजन 18 वह 19 मार्ज को सुरेशवड सभागरा में किया गया है मुख्यमंत्री एक नाश शिंदे इस परिशत का उद्खाचन करेंगे इस अफसर पर केंद्री राज्यमंत्री अश्विनी कुमार चौबे वह उपमुखे मंत्री देवींद्र फड्नवीज प्रमुकता से उपस्तेद रहे आयोजन समिती के अध्यक्स डॉक्टर विलास डांगरे है इस दोरान होमियोपैथी के विविद रिसर्च पेपर्स की जानकारी का आदान प्रदान होगा दुनिया में सबसे तेज बढ़ने वाली चिकित्सा पधधती में होमियोपैथी को माना जा रहा है इसके सकारत्मक परिनाम के चलते ये लोग प्रिये हो रही है परिशद में 2030 में होमियोपैथी चिकित्सा कैसी होगी इस पर विविचार किया जाएगा इसमें कि पूरे दुनिया से लेके भारत में होमियोपैथी के चरनबद विकास को उस लेजर सोके माध्यम से दिखाया जागा वो पबलिक के लिए ओपेन ग्राउंड गाउंड मेरा नाम डॉक्टर नितीस दूबे पत्र परिशत में डॉक्टर सुभाश राउ, डॉक्टर नितिन चंद्र दूबे, डॉक्टर रश्मी शुकला, डॉक्टर राधिका मुर्कुटे, डॉक्टर ज्यानेश्ट हकुलकर, डॉक्टर राजेश, रत कंठीवार उपस्तित थे इन बिसे नियोज के लिए केमरा परसन राजकुमार मोहड के साथ अभिशेक पांसी की रिपोर्ट